दोस्तों, आप ये जानते होंगे कि तालाबों और समुद्रों का पानी भाप बनकर आसमान में बारिश करने वाली बादल बनती है और यही बादल पानी बरसाते हैं। लेकिन आपने कभी ये सोचा है कि ओले यानी बर्फ के छोटे-छोटे टुकड़े पानी के साथ कैसे बरसते हैं? तो आपको बता दूं, जब आसमान में टेम्परेचर जीरो डिग्री से भी कई डिग्री कम हो जाती है तो हवा में मौजूद पानी के छोटे-छोटे बूंदे जमना शुरू हो जाती हैं। फिर इन्हीं जमी हुई बूंदों पर और पानी जमता जाता है। धीरे-धीरे ये बर्फ की शक्ल ले लेती है। जब ये गोले ज्यादा वजनी हो जाते हैं तो नीचे गिरने लगते हैं। ये बर्फ के गोले गिरते-गिरते गर्म हवा से टकरा कर पानी की बूंदों में बदल जाती है। लेकिन ज्यादा मोटे गोले जो पूरी तरह से नहीं पिघल पाते वो बर्फ के ओले के शक्ल में ही जमीन पर गिरती हैं। तो दोस्तों, मैं हूं s ansar, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल factspur में। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना और एक लाइक करना ना भूलना। तो चलिए शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर टू, आपने अपनी लाइफ में हाथी जरूर देखा होगा। तो आपने ये भी गौर किया होगा कि हाथी अपने कानों को हमेशा हिलाते रहता है। तो क्या आपने कभी ये सोचा है कि हाथी ऐसा क्यों करता है? असल में हाथी अपनी बड़ी सी बॉडी की गर्मी को कानों के जरिए बाहर छोड़ती है। ये काम हाथी के कानों की सेल्स करती है। यही वजह है कि अफ्रीका के हाथियों के कान बहुत बड़े-बड़े होते हैं क्योंकि वहाँ गर्मी ज्यादा होती है। एक तरह से समझ लो हाथी के कान हाथी के लिए हाथ वाला पंखा है। फैक्ट नंबर थ्री, अक्सर हम जब Pyaj काटते हैं तो हमारी आंखों से आंसू क्यों आने लगते हैं? तो ऐसा होने के पीछे की वजह है Pyaj में पाए जाने वाले साइन प्रोपेंथियल एस ऑक्साइड नाम का केमिकल, जिसमें काफी तीखापन और महक पाई जाती है। ये Pyaj के कटते ही हवा में मिलना शुरू हो जाती है और फिर यही हवा जब हमारे आंखों में लगती है तो हमारी आंखों में जलन होना शुरू हो जाता है। हमारी आंखों के सेंसिटिव होने की वजह से आंसू आने लगते हैं। फैक्ट नंबर फोर, आपने कभी ये सोचा है कि हवाएं क्यों बहती हैं? आपने महसूस किया होगा कि हवा तुरंत ही अपनी डायरेक्शन बदल लेती है। मौसम चाहे गर्म हो या ठंडी, हवा हमेशा बहती है, लेकिन गर्मी के मौसम में इसकी स्पीड ज्यादा होती है। तो आपको बता दूं, हवा ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और धूल कणों का मिक्सचर होता है। जब किसी जगह की टेम्परेचर सूरज के धूप से बढ़ने लगता है या गर्म होने लगता है तो उस जगह में मौजूद हवा गर्म होकर फैलने लगती है। गर्म हवा हल्की होकर ऊपर उठने लगती है और उस जगह की हवा का दबाव कम हो जाता है। हवा के इसी दबाव को बैलेंस करने के लिए ज्यादा दबाव वाले ठंडे जगहों से भारी हवा खाली जगह को भरने के लिए बहना शुरू हो जाती है। ये ऐसे ही चलते रहती है तो हम महसूस करते हैं कि हवा बह रही है। फैक्ट नंबर फाइव, आप ये तो जानते हैं कि बादलों में पानी की काफी छोटी-छोटी बूंदें होती हैं। कुछ बादलों में ये बूंदें बहुत ज्यादा होती है तो कुछ में बहुत कम। कुछ बादल सफेद दिखाई देते हैं तो कुछ काले। बरसने वाले बादल आमतौर पर काले दिखाई देते हैं। जब किसी भी चीज पर सूरज की रोशनी पड़ती है तो पड़ी हुई रोशनी का कुछ हिस्सा वो चीज अपने में सोख लेता है और कुछ हिस्सा रिफ्लेक्ट यानी वापस कर देता है।
जैसे रिफ्लेक्ट का सही एग्जाम्पल हमारी बचपन में हम शीशे से सूरज की लाइट को कहीं दीवार पर मार के देखते थे तो शीशा सूरज की पूरी रोशनी को रिफ्लेक्ट कर देता था। तो अगर कोई चीज अपने ऊपर पड़ने वाले लाइट को पूरी तरह से सोख लेती है तो वो काले रंग की दिखाई देती है। असल में काला रंग कोई रंग नहीं है। लाइट के सात रंग जब किसी चीज पर पड़ती है और वो सातों रंग वो चीज सोख लेती है तो वो काली दिखने लगती है। जो बादल सूरज की रोशनी को रिफ्लेक्ट या वापस कर देती है वो सफेद दिखाई देती है और जो रंगों को सोख लेती है काली दिखाई देती है। बरसने वाले बादल में पानी की बहुत सारे छोटे छोटे बूंदे होती है जो लाइट को सोख लेती है, इसलिए बरसने वाले बादल काले दिखाई देते हैं। दोस्तों, मैंने ये जानकारी आप तक पहुंचाई, अब आगे पहुंचाना आपका काम। तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।